आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा प्रश्न है कि उस सरल रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जो x plus Y plus एक बराबर शून्य और तीन x प्लस दो वाई प्लस एक बराबर शून्य के कटान बिंदु से होकर जाती है तथा x अक्ष के समानांतर है, ठीक है। तो चलिए प्रश्न को हल करते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, प्रश्न को हल करने के लिए यहाँ पे हम सरल रेखा का मानक समीकरण लिखेंगे, ठीक है। सरल रेखा का मानक समीकरण, तो वो देखिए क्या होता है, वो होता है y माइनस वाई वन बराबर m into x minus x one, जहाँ पर m क्या है, ये रेखा की प्रवणता है और x one comma y one क्या है, ये वे बिंदु है जहाँ से होकर रेखा जाती है। तो अब देखिए हम यहाँ पर x one comma y one का मान ज्ञात करने के लिए हमें प्रश्न में क्या दिया गया है कि हमें उस सरल रेखा का समीकरण ज्ञात करना है जो इन दोनों रेखाओं की कटान बिंदु से होकर जानी जाती है, मतलब प्रतिच्छेद बिंदु से होकर जाती है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर इन दोनों समीकरण को हल करेंगे और प्रतिच्छेद बिंदु ज्ञात करेंगे, ठीक है। तो चलिए हल करते हैं। यहाँ पे समीकरण क्या है हमारे पास, x प्लस वाई प्लस एक बराबर शून्य, इसको यहाँ पर समीकरण एक मान लेते हैं। और दूसरा समीकरण क्या दिया गया है, तीन एक्स प्लस दो वाई प्लस एक बराबर शून्य। तो अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, x और y का मान ज्ञात करने के लिए हम यहाँ पर प्रतिस्थापन विधि का उपयोग करेंगे। तो हम समीकरण एक से सबसे पहले x का मान निकालेंगे, x बराबर क्या मिलेगा हमें यहाँ से, माइनस वाई माइनस एक। अब हम क्या करेंगे, x बराबर माइनस वाई माइनस एक समीकरण दो में प्रतिस्थापित करेंगे। यहाँ पर इसको देखिए समीकरण दो मान लेते हैं, ठीक है। तो देखिए हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ से समीकरण दो क्या बन जाएगा, हमारे पास आ जाएगा तीन और x के स्थान पर क्या आ जाएगा, ये क्या है देखिए समीकरण दो से, ठीक है। तो समीकरण दो क्या बन जाएगा, तीन और x के स्थान पर क्या आ जाएगा, माइनस वाई माइनस एक प्लस दो वाई प्लस एक बराबर शून्य, ये आ जाएगा, ठीक है। तो इसको हल करते हैं। यहाँ पे देखिए तीन का गुणा कर देंगे तो माइनस तीन वाई माइनस तीन प्लस दो वाई प्लस एक बराबर शून्य, ठीक है। तो माइनस तीन वाई प्लस दो वाई माइनस वाई, ठीक है, माइनस तीन वाई और प्लस एक कितना हो गया, माइनस का दो बराबर शून्य। तो वाई का मान यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, देखिए दो को माइनस दो को दाएं पक्ष में ले जाएंगे प्लस दो, तो y बराबर क्या आ जाएगा, माइनस का दो, ठीक है। तो y का मान माइनस का दो आ गया। अब हम क्या करेंगे, y बराबर माइनस दो रखेंगे समीकरण एक में, ठीक है। हम क्या करेंगे, y बराबर माइनस दो समीकरण एक में रखने पर देखिए हमें क्या मिलता है, एक में रखने में रखने पर समीकरण क्या है, एक क्या है, x प्लस वाई प्लस एक बराबर शून्य, तो क्या आएगा x प्लस वाई, तो y के स्थान पर क्या आ जाएगा माइनस दो प्लस एक बराबर शून्य। तो माइनस दो प्लस एक कितना हो गया, माइनस एक, और माइनस एक को दाएं पक्ष में ले जाएंगे तो प्लस एक, तो x बराबर क्या आ जाएगा यहाँ से एक। तो यहाँ से देखिए हमारे पास प्रतिच्छेद बिंदु क्या आ गई है, प्रतिच्छेद बिंदु हमारे पास यहाँ पर आ गई है एक कॉमा माइनस दो, ठीक है? और देखिए यहाँ पर अब हमें क्या करना है मतलब प्रतिच्छेद बिंदु आ गई एक कॉमा माइनस एक मतलब माइनस दो मतलब क्या हुआ? एक्स वन का मान हमारे पास आ गया एक और वाई वन का मान क्या आ गया है? माइनस दो, ठीक है? अब क्या करेंगे यहाँ पर m का मान ज्ञात करेंगे, यानी रेखा की प्रवणता का। तो उसके लिए देखिए हमें क्या दिया गया है कि रेखा x अक्ष के समानांतर है, ठीक है? तो देखिए जो रेखा x अक्ष के समानांतर होती है, उस रेखा की प्रवणता क्या होती है? शून्य होती है, यानी m बराबर क्या होता है? शून्य होता है, ठीक है? तो अब हम क्या करेंगे यहाँ पर, हमें m का मान भी मिल गया, m बराबर क्या आ गया? शून्य। अब हम क्या करेंगे, इन तीनों मानों को रखेंगे यहाँ पर सरल रेखा के मानक समीकरण में, मतलब यहाँ पर, ठीक है? तो देखिए हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास आ जाएगा y माइनस वाई वन यानी माइनस दो बराबर m यानी m के स्थान पर शून्य into x minus x one यानी माइनस एक, ठीक है? तो ये कितना हो गया, y माइनस माइनस प्लस तो प्लस दो और ये पद कितना हो जाएगा पूरा शून्य। तो ये हमारे पास क्या आ गया, y प्लस दो बराबर शून्य, ये हमारा सरल रेखा का अभिष्ट समीकरण आ गया है। देखिए हम यहाँ पर लिख सकते हैं, ये हमारे पास क्या आ गया है, अभिष्ट समीकरण। तो यहाँ पर देखिए हमारा प्रश्न हल होता है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।